I have great difficulty to understand him. अब देखिए, if you have difficulty in something, ठीक, तो अगर हमें किसी चीज़ को समझने में डिफिकल्टी होती है तो वो क्या चीज़ है जिसमें हमें डिफिकल्टी होती है, वो एक तरीके से सब्जेक्ट हो गया। अब मान लो हम इसके बाद में टू अंडरस्टैंड हिम जो हमने लिखा है, इसके सपोज मान लो हम थोड़ी देर के लिए English लिख देते हैं। जैसे मान लो मैंने ऐसे लिख दिया, I have great difficulty, I have great difficulty English, ठीक है, ये मैंने एक सेंटेंस यहाँ पे लिख दिया। अब हम इन दोनों सेंटेंस को देखो थोड़ा सा कंपेयर करते हैं। Subject I, subject I, verb have great, verb have great, difficulty उस हैव ग्रेट वर्ब का, अच्छा एक मिनट, हैव ग्रेट वर्ब नहीं है, हैव केवल वर्ब है, ठीक है। देखिए have verb, have verb, great difficulty object, great difficulty object, ठीक। इसके बाद हमने English लिख दिया और इसके बाद हमने टू अंडरस्टैंड हिम लिख दिया। यहाँ पर एक हमने प्रेपोजिशनल फ्रेज लिख, इन्फिनेटिव फ्रेज लिखी है, यहाँ पे हमने नाउन लिख दिया। अब हमें पता है कि नाउन्स जो होते हैं या प्रोनाउंस जो होते हैं, ठीक है, ये सेंटेंस में सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट का काम करते हैं, सबको ही पता है। अब सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट या तो ये वर्ब के होंगे या प्रेपोजिशन के होंगे। वर्ब के तो सब्जेक्ट ही हो सकते हैं, प्रेपोजिशन के तो सब्जेक्ट भी नहीं हो सकते, तो प्रेपोजिशन के तो ऑब्जेक्ट ही हो सकते हैं। तो हमें पता है ये जो English हमने लिखा है या टू अंडरस्टैंड इन्फिनेटिव जो हमने लिखा है, ये वर्ब के ऑब्जेक्ट नहीं हो सकते, सब्जेक्ट तो है ही नहीं, वो ये ऑब्जेक्ट भी नहीं सकते। क्यों? क्योंकि ऑब्जेक्ट तो उनके पहले से ही लिखे हुए हैं, ग्रेट डिफिकल्टी। तो अब हमें इनको प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा, क्योंकि इस नाउन को इस नाउन से रिलेट करने के लिए प्रेपोजिशन चाहिए होगी। अब कौन सी प्रेपोजिशन लिखें, तो इन प्रेपोजिशन यूज होती है। अब सोचने वाली बात है इन ही क्यों यूज होती है, क्योंकि अगर मान लो मुझे डिफिकल्टी होती है किसी चीज में, तो वो डिफिकल्टी किस चीज के अंदर लाई करती है। जैसे हमने कॉन्फिडेंस वाला एग्जाम्पल पढ़ा था पिछली क्लास में, शायद आपको ध्यान होगा कि we have no confidence in this scheme, I have no confidence in this people. तो when we have confidence in something, तो that something is the possessor of the confidence, container of the confidence. इसी तरीके से अगर मुझे किसी चीज में डिफिकल्टी होती है तो इसका मतलब उस चीज के अंदर ही डिफिकल्टी है, वो चीज डिफिकल्टी का कंटेनर है। तो कंटेनर्स की प्रेपोजिशन English में इन होती है, तो हमें यहाँ पे इन लिखना पड़ेगा। अब जैसे हमने यहाँ पे इन लिखा है वैसे यहाँ भी इन लिखना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे क्या है कि English जो है ये नाउन है, ये इन प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन गया। टू अंडरस्टैंड इन्फिनेटिव है, उसको अगर हम इन प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनाएंगे तो उसकी जेरेंड फॉर्म लिखनी पड़ेगी, तो अंडरस्टैंडिंग।
तो हमें इसको ऐसे लिखना पड़ेगा I have great difficulty in understanding him. ध्यान हमें ये रखना है, मतलब ये मैंने आपको समझा दिया, समझना तो हमें यही है, लेकिन आप इस बात को ऐसे भी ध्यान रख सकते हैं, to have difficulty in something, ठीक है। तो मुझे लगता है ये बात भी आपको समझ में आ गई होगी, अच्छे से क्लियर हो गई होगी। फिर भी कोई डाउट रह जाए, कोई क्वेश्चन रह जाए, जैसे मैं आपको बातें समझाता हूँ, सिखाता हूँ, तो ये मेरा अपना लैंग्वेज को देखने का, समझने का और समझाने का तरीका है कि मैं लैंग्वेज को इस तरीके से देखता, समझता, समझाता हूँ, ठीक है।